आज हम बात करेंगे pharmacognosy की DEFINITION की, pharmacognosy की history की और उसके स्कोप की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम बात करते हैं कि DEFINITION ऑफ pharmacognosy. तो फार्माकॉन फा, फा, pharmacognosy दो वर्ड से मिलकर बना है, फार्माकॉन और गिग्नोस्को। फार्माकॉन का मतलब ड्रग एंड गिग्नोस्को का मतलब टू एक्वायर द नॉलेज, यानी कि pharmacognosy में ड्रग की नॉलेज ले, लेना ही pharmacognosy कहलाता है। दूसरा देख लेते हैं, the term pharmacognosy was first coined by German scientist C A Sadler in the year 1815 in Analecta Pharmacognostica. तो ये जो टर्म था pharmacognosy सबसे पहले German scientist C A Sadler ने दिया था। 1815 में कोई अपना रिसर्च पेपर पब्लिश किया एनालेक्टा फार्माकोग्नोस्टिका के नाम से, तो उसमें दिया था। जर्मन साइंटिस्ट है, जर्मनी आपको पता है यूरोपियन कंट्री है, कैपिटल बर्लिन है जर्मनी की। तीसरा है pharmacognosy was initially known as materia medica. तो इसको pharmacognosy को सबसे पहले मटेरिया मेडिका के नाम से जाना जाता था। चौथा है study of medicinal drugs derived from natural sources that is plants, animals and marine life. ये DEFINITION है pharmacognosy की। pharmacognosy में जो हम ड्रग स्टडी करते हैं वो डिराइव कहाँ से होती है? नेचुरल सोर्सेज से, प्लांट से, पौधों से या फिर जानवरों से या फिर मरीन लाइफ से, यानी कि समुद्री जीव जंतुओं से। प्लांट्स में देखिए जैसे कि आप विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन सदाबहार में केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, ये आपको मिलता है प्लांट से। एनिमल में हम बात करें तो जिलेटिन आप प्राप्त करते हैं, बी वैक्स प्राप्त करते हैं तो आपको एनिमल से मिलता है। और मरीन लाइफ की अगर हम बात करें तो कई तारे, कई सारे आप देखते होंगे समुद्र में अलगी होते हैं और स्पॉन्जेस होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, तो इनसे हमें कई तरीके की दवाएँ प्राप्त होती हैं। दूसरी DEFINITION ये भी है, scientific study of physical, chemical and biological characteristic of plant और crude drug including their history, cultivation, collection, preparation for market और कॉमर्स। यानी कि हम स्टडी करते हैं किसी ड्रग का फिजिकल प्रॉपर्टी, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी, उसकी बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी स्टडी करते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी में ऑफ, आप मॉर्फोलॉजी देखेंगे, उसकी आउटर अपीयरेंस, उसका एलिगेंस देखेंगे कैसा है, शेप देखेंगे, साइज देखेंगे, अगर लीफ है तो उसका विनेशन ये सब वगैरह देखेंगे। और केमिकल अगर हम बात करें तो इसमें आप केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो होते हैं उसमें वो देखेंगे, बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे। क्रूड ड्रग होती क्या है मैं आपको बताऊं। क्रूड ड्रग वो होती है जो हमें प्लांट से डायरेक्टली मिले, हम उसमें बिना कोई मॉडिफिकेशन किए। तो ये हो गया अपना DEFINITION वाला पार्ट। उसके बाद देखते हैं अगला, हम बात करते हैं history of pharmacognosy, यानी कि pharmacognosy का इतिहास कैसा रहा है।
तो अगर मान लीजिए आपके एग्जाम में आता है तो आप पॉइंट वाइज लिखेंगे तो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा रेदर देन आप किसी पैराग्राफ में लिखते चले जा रहे हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं पहला पॉइंट पैंतीस सौ से पंद्रह सौ बीसी। हाँ, एक बात और, कई सारे बच्चों को डाउट होता है कि ये बीसी क्या होता है और ये एडी क्या होता है। तो बीसी का मतलब होता है, मैं बता रहा हूँ, बिफोर क्राइस्ट, एंड एडी का मतलब होता है एनो डोमिनी या फिर आफ्टर डेथ ऑफ क्राइस्ट, इस तरीके से माना जाता है। तो ये जो टाइम पीरियड है, ये मैं बता, ये जो टाइम पीरियड है 35 से 1500 बीसी, इसमें बताया गया curative properties of the plants have been mentioned in Rigveda and Atharvaveda. आपको पता है कि ये हॉली बुक्स हैं, हॉली बुक्स हैं हमारे इंडिया की, पुराण। दूसरा है 1500 BC, Papyrus Ebers is an old written document in which Egyptians mentioned about the medicinal values of plants. Papyrus Ebers एक ओल्ड डॉक्यूमेंट है जिसमें इजिप्टियंस ने बताया है कि कैसे हम किसी प्लांट से किसी पर्टिकुलर डिजीज को क्योर कर सकते हैं। तीसरा है 460 टू 370 बीसी, इसमें Hippocrates describes human anatomy and physiology. He is called the father of medicine and remembered for his famous oath which is now administered to doctors. Oath की बात करें, आप कभी पढ़िएगा ओथ के बारे में तो उस ओथ में ये होता है, डॉक्टर बताता है भाई कि मैंने जो भी अपनी लाइफ में नॉलेज ली है, मैं वो बिना किसी स्वार्थ के मैं आगे अपने आने वाली जनरेशन को ट्रांसफ़र करूँगा, ये सारी चीज़ें। और ये भी बताया है उसमें शपथ लेता है डॉक्टर कि मैं कभी किसी दूसरे पेशेंट को पॉइजन लेने के लिए इन्फ्लुएंस नहीं करूँगा, और कई तरह की चीज़ें आप देखे पढ़िएगा, मजा आएगा। हमारे एरिस्टोटल भाई साहब ने बुक लिखी है, बुक का नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम। इसमें इन्होंने प्लांट किंगडम के बारे में बताया है। और इसके बाद तीन सौ सतहत्तर से दो सौ सत्तासी बीसी यहाँ पर थियोफ्रेस्टस, जो कि एरिस्टोटल के स्टूडेंट माने जाते हैं, ये फादर ऑफ बॉटनी के नाम से जाने जाते हैं, और इन्होंने बुक लिखी है हिस्टोरिया प्लांटेरम। और ये जो एरिस्टोटल थे इनको हम फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहते हैं। उसके बाद लास्ट में गैलेन नाम के हुए फार्मासिस्ट, इन्होंने बताया कि हम कई तरह की जो क्रूड ड्रग्स हैं, कच्ची दवाएँ, इनसे हम किस तरीके से अर्क को निकाल सकते हैं, यानी कि एक्सट्रैक्शन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो होता है किस तरीके से हम उनसे निकाल सकते हैं, कई तरीके इन्होंने बताए। और जो निकालते हैं ड्रग बनती हैं इस तरीके से, उनको हम कहते हैं गैलेनिकल्स कहते हैं। ये देखिए आप, और कई तरीके के इसमें मेथड होते हैं, आप आगे पढ़ेंगे, जैसे कि परकोलेशन, मैसरेशन और कई तरह के। और बुक का नाम था मटेरिया मेडिका, जिसमें उन्होंने ये सारे मेथड बताए हैं।
तो हम history को ख़त्म करते हैं, क्योंकि अगर आप history पढ़ने बैठ जाएंगे pharmacognosy की तो उसमें कई सारे सन हैं, इस सन में ये हुआ, इस सन में ये हुआ, तो आप इतना याद नहीं कर सकते। इतने पॉइंट आपके लिए सफिशियंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद हम बात करते हैं scope of pharmacognosy. इसमें हम देखेंगे पहला पॉइंट है हमारा यहाँ पर herbal preparation. These are given herbal preparation में इसका इसलिए यूज़ है क्योंकि herbal preparation low cost preparation है, हाई इफेक्टिवनेस इसकी ज़्यादा कारगर होती है और ज़्यादा जल्दी अवेलेबल हो जाती हैं क्योंकि हमें प्लांट से मिलती हैं, और लेस साइड इफेक्ट, इसके नुकसान भी बहुत कम है। अगर हम बात करें एलोपैथिक सिस्टम से या फिर और सारी, तो हर्बल प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी मानी जाती हैं। दूसरा पॉइंट है ओल्डेस्ट ब्रांच ऑफ pharmacy. ये ओल्डेस्ट ब्रांच है हर्बल प्रिपरेशन का। अगर मैं कंपनी बताऊँ, बाबा रामदेव की कंपनी है पतंजलि, जो कि एक हर्बल कंपनी है, वो क्लेम करती है कि हाई इफेक्टिवनेस और ये सारी चीज़ें। तीसरा है हमारा एनालिसिस ऑफ फाइटोकेमिकल्स। फाइटोकेमिकल्स वो केमिकल होते हैं, फाइटोकेमिकल बनते हैं प्राइमरी मेटाबोलाइट या फिर सेकेंडरी मेटाबोलाइट। और प्राइमरी मेटाबोलाइट हमारे होते हैं लाइक कार्बोहाइड्रेट, फैट, विटामिन, ये सारे। और सेकेंडरी मेटाबोलाइट की हम बात करें तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट का एग्जांपल हो जाएगा आपका अल्कलाइड, ग्लाइकोसाइड, ये सारी चीज़ें। प्राइमरी मेटाबोलाइट उन्हें कहते हैं which are directly involve in the growth of a body, और secondary metabolite which are indirectly involve in the growth of a body. ये हो गया। और फाइटोकेमिकल्स का एनालिसिस में यूज होते हैं वेरियस मॉडर्न टेक्निक्स के द्वारा, like paper chromatography, thin layer chromatography, high performance liquid chromatography, ये सारी टेक्निक्स होती हैं। अगला हम बात करें पॉइंट आता है cultivation and domestication of medical medicinal plants. अगर बात करें इंडिया की तो एक ड्रग है बेंजोइन, तो ये इंडिया बहुत ज़्यादा मात्रा में इंडिया बाहर कई देशों से इंपोर्ट करता है, यानी कि आयात करता है। अगर वही मान लीजिए इस बेंजोइन का इंडिया में कल्टीवेशन स्टार्ट हो जाए तो क्या होगा, इंडिया बाहर के देशों से नहीं खरीदेगा, बाहर के देशों से नहीं खरीदेगा तो यानी कि अब मान लीजिए इंडिया बाहर के देश से खरीदता है तो इंडिया डॉलर देता है, डॉलर दिया तो इंडिया के पास जो फॉरेन रिजर्व था, फॉरेन करेंसी थी, वो कम हुई। तो अगर इंडिया में बनने लगेगा तो वही करेंसी होगी जो डॉलर होगी, वो किसी और काम में यूज हो जाएगी। और इंपोर्ट भी कर, एक्सपोर्ट भी कर सकता है अगर बेंजोइन इंडिया में प्रिपरेशन इसका स्टार्ट हो जाएगा बड़ी मात्रा में। अगर हम स्टेरॉइड इंडस्ट्री की बात करें तो स्टेरॉइड इंडस्ट्री में भी काफ़ी इसका यूज़ है। पहले मैं बता देता हूँ कि आखिर स्टेरॉइड होता क्या है। स्टेरॉइड वो केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो हमारी बॉडी में नेचुरली प्रोड्यूस होते हैं।
हमारी बॉडी को डिजीज़ से फाइट करने में मदद करते हैं और स्टेमिना बढ़ाते हैं। लेकिन आपने सुना होगा कि स्पोर्ट पर्सन्स जो होते हैं वो इलीगली तरीके से स्टेरॉइड्स को एक्सटर्नली ले लेते हैं अपना स्पोर्ट्स में परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए। तो आपने सुना होगा वो डोपिंग में फंस जाते हैं, ये सारी चीज़ें स्टेरॉइड में। एक होता है डायोसजेनिन जो कि डायस्कोरिया स्पीसीज से मिलता है। इस, ये एक होता है इम्पोर्टेंट डायोसजेनिन जो होता है इम्पोर्टेंट प्रिकर्सर होता है preparation for the preparation of steroidal drugs like sex hormones, contraceptives and corticosteroids. Precursor क्या होता है कि ये डायोसजेनिन जो है एक स्टार्टिंग मटेरियल की तरह काम करता है इन हार्मोन्स और इस कॉर्टिकोस्टेरॉइड, इस कंट्रासेप्टिव के प्रिपरेशन के लिए। अब बात आती है कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स आखिर क्या होता है, क्योंकि सेक्स हार्मोन्स, कंट्रासेप्टिव्स ये तो समझ में आ रहा होगा। कॉर्टिकोस्टेरॉइड एक ड्रग होती है, क्लास ऑफ ड्रग दी जाती है, आपने सुना होगा, एग्जाम्पल होते हैं, आपको मिल जाएगा over the counter methyl prednisolone, prednisolone formula नाम से। ये जब एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं, काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा हो तो तुरंत इसको रिड्यूस करने के लिए ये सारी दी जाती हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। और बात करते हैं प्रिपरेशन ऑफ एंटीबायोटिक्स में इसमें यूज़ किया जाता है। In making flavouring agents and perfumes. Flavouring agent and perfumes की बात करें तो कई सारे प्लांट्स होते हैं जिनमें एरोमा होती है, यानी कि खुशबू होती है, तो वो सारी चीज़ें भी आती हैं इसमें, इन फ्लेवरिंग एजेंट्स में काफ़ी इसमें यूज़ है, pharmacognosy का स्कोप काफ़ी है। Mentha oil use, is used in the making menthol and lemongrass oil is used in the preparation of vitamin A. Last में बात करें टिश्यू कल्चर, तो टिश्यू कल्चर में हम क्या करते हैं कि आर्टिफिशियल कंडीशन मिमिक आउट करते हैं, उसमें हम प्रोडक्शन करते हैं सेकेंडरी मेटाबोलाइट का, लाइक अल्कलॉइड ग्लाइकोसाइड्स का। लास्ट है scope in research for professionals. तो हाँ जी हाँ, प्रोफेशनल्स के लिए भी काफ़ी स्कोप है pharmacognosy इंडस्ट्री में। अगर मान लीजिए कोई अपना एम फार्म कर रहा है pharmacognosy सब्जेक्ट से, तो उसका काफ़ी स्कोप है, क्योंकि ये ऐसा सब्जेक्ट है ज़्यादातर बच्चे इसे अवॉइड करते हैं, लेते नहीं। एक pharmacognosy की ब्रांच होती है मरीन pharmacy, अगर आप उसमें करते हैं मरीन फार्मे, मरी, सॉरी, marine pharmacognosy. Marine pharmacognosy में आप डील करते हैं जो मरीन लाइफ्स होती हैं, एल्गी और बैक्टीरिया, उसके क्या यूज़ होते हैं, उसके, उससे क्या क्या हम डिजीज़ को क्योर कर सकते हैं। कई सारी चीज़ें हैं जो yet to ident yet to know, अभी भी नहीं पता है, तो वो सारी चीज़ें पता कर सकते हैं। तो आपने इस वीडियो में history जान ली, definition of pharmacognosy, pharmacognosy क्या होता है ये जान लिया, उसका स्कोप जान लिया। तो आपको अब हम एक क्वेश्चन के साथ छोड़ जाते हैं, आपको बताना है कि central institute of medicinal and aromatic plant किस सिटी में है। तो आज के लिए इतना ही, बाय।